लैला मजनुबाब के विरुद्ध प्रेम्यूद जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप सबी को बताया था कि मैं एक गेम बना रहा हूँ जिसका नाम है लैला मजनुबाब के विरुद्ध प्रेम्यूद ये गेम इंडिया पर बेज जाए और ओपन वर्ल्ड होने वाला है और बिल्कुल भी जीटे से इंस्पाइड नहीं है पिछले वीडियो के धमाकेदार रेस्पाउंस के लिए सबसे पहले शुक्रिया आप लोगों ने कॉमेंट्स के तुरू जो जो आइडियास दिये हैं वो बहुत ही जबर जासता हैं कुछ लोगों ने सजेशन्स दिये हैं जैसे की पूल स्टेशन कार मंदिर हेलिकॉप्टर क्रिकेट स्टेडियम एरपोर्ट मगर एक भाई ने तो पूरा खाने का मेन्यू ही डाल दिया है मंचूरियन, शवर्मा, चाय, समोसा सब बोल दिया है डानने को भाई गेम बना रहा हूँ रेस्टुरेंट थोड़ी बट मैं प्रामिस करता हूँ कि अपकमिंग डेवलॉग में कमेंट सेक्शन में दिये गए तुम लोगों के सजेशन को गेम में जरूर इंक्लूट करूँगा लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे जो नए फीचर और अपडेट अब तक इस गेम में अड़ किये गए हैं तो नए अपडेट और नए फीचर और उनके धमाकेदार विज्वल्स के लिए रेडी हो जाओ तो बिना किसी देरी के चलो सुरू करते हैं सबसे पहले गेम खेलते हुए जो चीज मैंने नोटिस किया वो था गेम का मेन कैरेक्टर कंट्रोलर जो कि अच्छा तो था लेकिन मज़ा नहीं आ रहा था और जैसा कि हमारे गेम के पुलिस्टेशन के गांधी जी ने कहा है कि अगर गेम का कंट्रोल नहीं है राइट तो क्योंकि मैंने देश को आजादे दिलाने के लिए फाइट और तो और कैमरा वॉल्स के अंदर गुज जाता था और ये मेरे लिए बहुत प्रॉल्लमाटिक होता क्योंकि कई सारे घर अंदर से खाली है अरी देवा ये गड़ बड़े बाबा अब यार जब अंदर जाना ही नहीं है तो इंटीरिर बना के क्या ही फाइदा उपर से मजनु जम भी नहीं कर पाता साई से पूरा मुवमेंट हजीब सा लगता था मगर फिर पूरे एक हफ़ते की महनत के बाद अब देखो कैसे चल रहा है और अब कैमरा भी वॉल्स के अंदर नहीं जाता है गेमपले एकदम स्मूद हो गया है और हम जम बटन को होल्ड करके स्प्रिंट भी कर सकते हैं स्टैमिना भी ड्रेन होगा और प्लेयर का ठकने वाला एनिमेशन भी चलेगा बट अभी वो फंक्शनेलिटी मैंने नहीं डाली है कारेक्टर कंट्रोलर को स्मूद करने के बाद मैंने देखा मजनु का घर और अब देखो यह मजनु का नया गर जिसमें मैंने एक बड़ा गेट बाहर बनाया है और बाकी सारे गेट बहुत अच्छे से काम करते हैं और बाकी पेंट पॉदे और ग्रीनरी भी है और एक साइकल भी खड़ी रहती है यहां पे घर के अंदर का लुक भी थोड़ा चेंज किया है चेर और बातरूम तो देखो अब गेम में रोड इतने खाली खाली थे तो मैंने कुछ गाणिया रोड पे रखी और वह अपने आप ही चलने लगी यह देखो अटोमाटिकली कैसे बढ़िया दरीके से गाड़ी चल रही है और इसके लिए मुझे जरा भी कोड लिखनी की जुरूत नहीं पड़ी और चार-पास दिन तो जरा भी बरबाद नहीं हुए मेरे हम अगर इन गाड़ियों के आगे आते हैं तब यह रुख भी जाती है और हम इने चुरा भी सकते हैं कितना न्यू कॉंसेप्ट है ना बिल्कुल जीटिय वगेरा गेम से इंस्पार नहीं है अब सोचो जरा गेम में तुम भटक रहे हो और कोई नैविगेशन नहीं है बिल्कुल उस डेलिवी वाले भाईया की तरह जो रॉंग एड्रेस पर पहुंच जाते हैं यह मैंने सोच क्यों ना गूगल मैप्स को ही गेम में डाल दूँ अब मैप पे डबल क्लिक करने से वेपॉइंट एड़ हो जाएगा और एक मैजिकल रास्ता अपियर हो जाएगा जो आपको डेस्टिनेशन तक ले जाएगा बस एक चीज की कमी है वो जीपेस वाली आउंटी की आवाज लेला माजनू सबसे अच्छा गेम है मैंने इस गेम में कई सारे न्यू मॉडल्स और प्लेसेज भी आड़ किये हैं जैसे कि ये न्यू सब्जी मार्केट जहां का एम्बियन साउंड मैंने खुच जाके पास के सब्जी मार्केट से रिकॉर्ड किया था और यह पुलिस टेशन जिसका काफी बड़ा रोल होने वाला है गेम के अंदर चलो मैं अंदर से दिखाता हूँ तुम लोग को ये पॉलिस टेशन कैसा है तो सबसे पहले दरवाजे से अंदर आने पर हमें दिखाई देगा टेबल और चेर और तीन फोटोस उसके बाद लेफ साइड में हमारे पास जेल है और दरवाजे से बाहर आने पर हमारे पास दो और फिरम कूद भी सकते हैं तो ये था हमारा पूलिस टेशन और ये बहुत ही बड़ी पारकिंग वाली बिल्डिंग साथ ही में ये सिनेमा हॉल जिसका नाम है एस सिनेमा और कई सारे न्यू हाउसे भी हैं और आगे आने वाले वीडियो में मैं आपके कमेंट सेक्शन के सब्सक्राइब करने वाला हूँ तो कमेंट सेक्शन में अपने सजिशन को जरूर डाले लेवल डिजाइन में नए नए एरियास भी आड़ हो रहे हैं और आपको नेक्स अपडेट तक देखने को मिलेंगे NPC की बात करें तो मैंने कई तरह के NPCs गेम में डाले हैं जैसे कि नॉर्मल लोग जो रोड पे और गाणियों में घूमेंगे साथ में ही कुछ ऐसे characters जो बड़े ही unique and funny होंगे जैसे कि एक केला और ये hot dog और ये चाय character ये सब एक easter egg की तरह होंगे आप इनसे जाके interact भी कर सकेंगे और characters बहुत ही funny होने वाले हैं ये funny funny dialogues बोलेंगे और इनके काम भी बहुत funny होंगे जैसे कि ये hot dog जो कि hot dog के दुकान पे hot dog बेज़ता है और जरा इसके दुकान का नाम तो देखो main menu और settings पैनल को एकदम must बनाने का try किया है मैंने फिर भी अगर कोई suggestions हो तो please बताइए और थोड़े animations भी डाले है मैंने बट main menu में काम अभी बहुत बाकी है और एक छोटा सा loading scene भी add किया है जिसमें अभी भी बहुत काम बाकी है इस loading scene में अभी बस एक ही picture लगी हुई है जो कि बहुत बेकार दिख रही है मगर आने वाले time पे बहुत इस cinematic photos लेके मैं इसमें डाल दूँगा अब सबसे जादा पूछे जाने वाला सवाल ये game कब मिलेगा और play store और app store पे आएगा भी या नहीं आएगा कुछ लोगों को लग रहा है ये game सिर्फ video में ही रहेगा कभी launch ही नहीं होगा अरे भाई patience तो रखो हमारा मजनुव भी testing में busy है पर हाँ एक बात पक्की है ये game play store और app store दोनों पे release होगा तो बस थोड़ा और इंतजार करो और game के testing version के लिए discord जोइन कर लो testing link सिर्फ वहां मिलेंगे मगर अभी उसमें काफी time है और discord पर बस link ही नहीं आप मुझसे बात भी कर सकते हैं game के regarding और किसी भी suggestion के लिए I am always open और comment section में ये बताना बिल्कुल ना भूले कि आपको इस game में क्या चाहिए तब तक के लिए bye bye मिलते हैं अगले डे ब्लॉग में hopefully जल्दी ही see you soon खत्म बाइ बाइ टाटा गुड़ बाइ गया कर दो